कि 1st October 2022 को मानने प्रदानमंत्री जी ने 5G लाँच किया था आज हिंदुस्तान वर्ल्ड के टॉप 3 5G एकोसिस्टम्स में शामिल हो गया है 2,70,000 साइट्स 5G की देश में रिडिय हो गई है साइट रिडियेट कर रही है और बहुत ही जल्दी हिंदुस्तान वर्ल्ड के टॉप 2 5G एकोसिस्टम्स में शामिल होने वाला है जिस तेजी के साथ 5G का रोल आउट चल रहा है यह फास्टेस्ट रोल आउट फाइजी अनिवेर इन दी बॉर्ल प्रदान मंत्री जी ने अच्छली मार्च के महिने में माने प्रदान मंत्री जी ने भारत 6G विजन लाँच किया था उस भारत 6G विजन में कई एक्शन आइटम्स है उन एक्शन आइटम्स में सबसे बड़ा एक्शन आइटम्स था इंडस्ट्री और एकडेमिया को साथ लेके एक ऐसी बॉड़ी क्रियेट करना जो की 6G की जर्णी को, 6G के डिवलॉप्मेंट को, 6G के काम को बहुत एक मेथोडिकल वे में, सिस्टेमेटिक वे में आगे ले जा सकी है तो आज भारत 6G अलाइंस के नाम से, भारत 6G अलाइंस के नाम से, एक इंडस्ट्री और एकडेमिक इंस्टिटूशन्स की और भारत सरकार के, इनका तीनों का एक समवेद करके, तीनों को मिला के एक बहुत एक अच्छी प्रोफेशनल बॉड़ी क्रियेट की गई है, जिस भ да प्रॉड़ी, इंड भारत सरकी ओंसानल, एक अच्छी मीनायन अपर सिर्पल एक्तिनाριा गारत 5G का आच जब एक इंडस्तिमीन इस करेड़ी ऑडे ऑन इह कितो लिडा़ी की अलाइंद 2, एक अच्छी मीन इस भास की यड एक आट पूर आपूराक्टिभ दिना PT testbed in the Terahertz frequency range with Samir which is part of the Mighty Ministry, it is the microwave body which specializes in microwave communication and with IIT Madras consortium a testbed has been launched so these two testbeds will become the foundation of any दोल्रेड़ चेपन इन आपर पूल से अफ़ा बार्ज़ में बार्णेरीब कोुछी प्रण प्रणें इंडिन अभर्स प्रणेंस ठीम में कि अतेफ के सीजिट एकोंट टाफ टूलागी जारा हुट है हुआ नियुक ग्युक्या पूलग है